Guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक और नई वीडियो। तो इस वीडियो में हम देखने वाली हैं एक और नई स्टोरी। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी एक स्टोरी शेयर की थी, उसी तरह एक और नई मैं स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इस स्टोरी का नाम है फ्रॉग्स इन मिल्क। तो आपने ये स्टोरी सुनी होगी, नहीं सुनी है तो आज आप सुन ही लेंगे। और इस स्टोरी में ये बहुत छोटू सी स्टोरी है, बट इस स्टोरी का जो मतलब है वो बहुत बहुत बड़ा है। तो इसके साथ स्टोरी इतनी सी है और उसके साथ हमें मॉरल भी दिया है। तो जल्दी से इस स्टोरी को हम स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ इस स्टोरी में जो word meanings हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे न्यू न्यू वर्ड्स हैं जिनका मतलब आपको नहीं पता होगा, वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ सबसे पहले, जिससे आपको इस स्टोरी को समझने में, पढ़ने में कोई भी दिक्कत ना आए। तो चलिए सबसे पहले वो word meanings देख लेते हैं। तो पहला है गिर ग, फेल। फेल मतलब क्या होता है? गिर गई। नेक्स्ट है वाट। वाट मतलब होता है टब, ठीक है, टब। नेक्स्ट है प्रिजर्वेरेज, प्रिजर्वेयर्स सॉरी, तो इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो है प्रिजर्व्स, ठीक है, प्रिजर्व्स, जिसका मतलब क्या होता है? दृढ़ रहना, ठीक है। नेक्स्ट है इवेंचुअली। इवेंचुअली मतलब क्या होता है? जल्द ही। तो चलिए अब इसका हम जल्दी से स्टोरी को समझ लेते हैं। तो two frogs fell in a milk vat. तो ये हम पिक्चर से देख सकते हैं कि दो फ्रॉग थे, वो किसी चीज़ में गिरे हुए हैं। तो वही हमारी पहली लाइन का मतलब है कि दो फ्रॉग थे और वो क्या हो गया, वो फेल हो गए। फेल मतलब हमने अभी देखा वो गिर गए किसमें, मिल्क वाट में। मिल्क हम सबको पता है मिल्क क्या होता है, मिल्क is milk मतलब दूध, और वाट मतलब हमने देखा अभी, जिसका मतलब क्या होता है, एक टब। तो ये एक दूध की टब है जिसमें वो दो फ्रॉग्स गिर गए। नेक्स्ट है one of them gives up. तो वन ऑफ देम ने क्या किया, गिव्स अप कर दिया। तो एक उनमें से जो था, वन ऑफ देम मतलब कि उनमें से एक जो था उसने क्या किया, गिव अप कर दिया, मतलब उसने हिम्मत छोड़ दी। While the other preserves and eventually is able to save itself. While, while मतलब क्या होता है, जब की, ठीक है, जहाँ की या जब की सिचुएशन के हिसाब से जो दूसरा था, अदर मतलब क्या होता है? दूसरा, और प्रिजर्व्स मतलब क्या होता है हमने अभी देखा, प्रिजर्व्स मतलब होता है दृढ़ रहना। तो जो दूसरा था वो दृढ़ रहा और इवेंचुअली मतलब जल्द ही वो अपने आप को सेव कर सक कर पाया था। तो इसमें क्या बताया है कि हमें हमेशा अपने आप को दृढ़ रखना होता है, अपने आप को अच्छे से अच्छा रखना होता है। <laughs> लेकिन मेरा मतलब है कि अच्छे से अच्छा नहीं, कि हमें अच्छे से अपने आप को दृढ़ रखना होता है, हमें अपने पर कॉन्फिडेंट होना चाहिए कि हम ये चीज़ कर सकते हैं। इसी वजह से ये फ्रॉग जो है ये भी बच पाया और ये वाला फ्रॉग मर गया इसी के दूध के अंदर। तो इस स्टोरी का मॉरल क्या है? नेवर गिव अप, मतलब हमें कभी भी हार नहीं मानना माननी चाहिए। तो गिव अप मतलब क्या होता है? हार मानना, ठीक है, हार मानना। You never know your problem may suddenly turn around, तो तुम्हें कभी पता नहीं चलेगा। You never know मतलब कि तुम्हें कभी पता नहीं चलेगा कि तुम्हारी जो प्रॉब्लम है, योर मतलब तुम्हारी जो प्रॉब्लम है वो कभी भी सडनली मतलब क्या होता है, कभी भी टर्न अराउंड हो सकती है, मतलब कि वो पलट सकती है। तो वो सिचुएशन कभी भी पलट सकती है। तो इस स्टोरी में ये बताया गया है और ये बहुत अच्छी और छोटू सी स्टोरी थी, इसलिए मुझे बहुत अच्छी लगी। और आप इसके word meaning के साथ इसका यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वैसे मैंने इन दोनों की पीडीएफ बना के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। मेरे को इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, उसका भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.